यहाँ पर हमको इसको सिंप्लीफाई करना है। सिंप्लीफाई करने का मतलब है कि ये जो ब्रैकेट्स हैं, इनको हमें थोड़ा सॉल्व करना है। अब यहाँ पर ये वाला ब्रैकेट है, इसका हो रहा है होल स्क्वायर और इसका भी होल स्क्वायर हो रहा है। तो पहले मैं इसकी वैल्यू निकाल लेती हूँ, फिर मैं इसकी वैल्यू निकाल लूँगी। तो हम यहाँ पे इसकी वैल्यू हम चाहे तो डायरेक्टली इसका स्क्वायर करके भी निकाल सकते हैं, या फिर हम इसमें आइडेंटिटी भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इसको आइडेंटिटी का यूज़ करके इसकी वैल्यू फाइंड आउट करूँगी। तो उसके लिए हम देख लेते हैं कि हम यहाँ पे कौन सी आइडेंटिटी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर ये दो नंबर्स है जो कि हो रहे हैं आपस में सब्ट्रैक्ट, यानी ए और बी हैं जो आपस में सब्ट्रैक्ट हो रहे हैं और इनका हो रहा है होल स्क्वायर, यानी कि हम यहाँ पे ए माइनस बी के होल स्क्वायर वाली आइडेंटिटी यूज़ कर सकते हैं, जो कि हमारी होती है A square plus B square minus two A B. इन दोनों को हम कंपेयर करेंगे तो ए आ जाएगा टू पॉइंट फाइव पी और बी आ जाएगा वन पॉइंट फाइव क्यू। ये दोनों वैल्यूज़ यहाँ पर पुट कर देंगे तो हमको ये मिल जाएगा। अब यहाँ पर है टू पॉइंट फाइव पी का होल स्क्वायर, यानी कि two point five P into two point five P. इसको हम लिख सकते हैं two point five into two point five into P into P. अब यहाँ पे इन दोनों में डेसिमल लगा हुआ है और मुझे पर्सनली डेसिमल सॉल्व करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, तो मैं काम करती हूँ कि डेसिमल को रिमूव कर देती हूँ। यहाँ से डेसिमल रिमूव करेंगे तो डिनोमिनेटर में टेन आएगा और यहाँ पर भी टेन आ जाएगा। अब यहाँ पर ट्वेंटी फाइव और टेन आपस में कट रहे हैं, लेकिन अभी मैं इनको काटूंगी नहीं क्योंकि डिनोमिनेटर में टेन है, तो इसको आगे सॉल्व करने में मुझे थोड़ी आसानी होगी। तो मैं इन दोनों को डायरेक्टली मल्टीप्लाई कर देती हूँ। ट्वेंटी फाइव को ट्वेंटी फाइव के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा six twenty five upon ten into ten होता है हंड्रेड और पी इंटू पी आ जाएगा पी स्क्वायर, यानी कि इसकी वैल्यू हमारी आ गई six twenty five upon hundred P square plus यहाँ पर है हमारे पास वन पॉइंट फाइव क्यू का स्क्वायर, यानी कि one point five Q into one point five Q. इसको हम लिख सकते हैं one point five into one point five into Q into Q. अब अगेन मैं यहाँ से डेसिमल रिमूव कर दूंगी तो डिनोमिनेटर में टेन आ जाएगा। फिफ्टीन इंटू फिफ्टीन होता है two twenty five upon ten into ten हो जाएगा हंड्रेड और क्यू इंटू क्यू हो जाएगा क्यू स्क्वायर। तो ये हमारा आ जाएगा two twenty five upon hundred Q square minus, इसको हम लिख सकते हैं two into two point five into one point five into P into Q. Again मैं यहाँ से डेसिमल रिमूव कर दूंगी तो डिनोमिनेटर में टेन आ जाएगा। टू इंटू ट्वेंटी फाइव होता है फिफ्टी और फिफ्टी को हम मल्टीप्लाई करेंगे फिफ्टीन के साथ तो हमारा आ जाएगा सेवन फिफ्टी और टेन इंटू टेन हो जाएगा हंड्रेड।
और p into Q है तो ये आ जाएगा पी क्यू, यानी कि इसकी वैल्यू आ गई seven fifty upon hundred P Q, यानी कि हमको मिल गया ये। अब सिमिलरली हम इसकी भी वैल्यू फाइंड आउट कर लेंगे। यहाँ पर भी दो नंबर्स हैं जो कि हो रहे हैं आपस में सब्ट्रैक्ट, यानी कि a माइनस बी और इसका होल स्क्वायर हो रहा है। ये आइडेंटिटी होती है A square plus B square minus two A B. इन दोनों को कंपेयर करेंगे तो ए यहाँ पे मिलेगा 1.5 पी और बी मिलेगा 2.5 क्यू। ये दोनों वैल्यूज यहाँ पर पुट करेंगे तो ये आ जाएगा। अब 1.5 पी का होल स्क्वायर यानी कि 1.5 पी इंटू 1.5 पी, इसको लिख सकते हैं 1.5 point five into one point five into P into P. Again मैं यहाँ से डेसिमल रिमूव कर रही हूँ। 15 इंटू फिफ्टीन होता है 225 और ये आ जाएगा 100 और p इंटू पी यानी पी स्क्वायर, तो ये हो जाएगा 225 upon hundred P square plus 2.5 Q का होल स्क्वायर है, इसमें से डेसिमल रिमूव करेंगे तो 10 आएगा। अब 25 इंटू ट्वेंटी फाइव सिक्स ट्वेंटी फाइव और 10 इंटू टेन हो जाएगा 100, तो 25 अपॉन टेन का स्क्वायर ये आएगा और Q भी मल्टीप्लाई हो रहा है तो Q इंटू क्यू हो जाएगा Q स्क्वायर माइनस, इसको हम लिख सकते हैं two into one point five into two point five into P into Q. यहाँ से डेसिमल हटाएंगे तो 10। अब टू इंटू ट्वेंटी फाइव हमने करा था तो 50 आया था और 50 को 1.5 के साथ मल्टीप्लाई किया था तो 750 आया था। अपॉन टेन इंटू टेन हो जाएगा 100 और p इंटू क्यू आ जाएगा पी क्यू, यानी कि इसको सॉल्व करके हमको मिल गया ये। अब यहाँ पर ये दोनों हमारे पास हो रहे थे सब्ट्रैक्ट, तो इनको सॉल्व करके जो हमारा आया है उन दोनों को भी हम आपस में सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो ये हमारा हो जाएगा six twenty five upon hundred P square plus two twenty five upon hundred Q square minus seven fifty upon hundred P Q. अब यहाँ पर इस ब्रैकेट के बाहर माइनस लगा हुआ है, तो जब भी किसी ब्रैकेट के आगे माइनस होता है तो उसके अंदर के जितने भी टर्म्स होते हैं उनका साइन चेंज हो जाता है। यहाँ पर यह है plus two twenty five upon hundred P square, तो हो जाएगा minus two twenty five upon hundred P square. यहाँ पर प्लस है तो ये minus six twenty five upon hundred P square हो जाएगा, क्यू स्क्वायर हो जाएगा, और यहाँ पे माइनस है तो ये हो जाएगा plus seven fifty upon hundred P Q, यानी कि हमको इसके इक्वल मिल जाएगा।
अब इसमें जितने भी लाइक टर्म्स हैं, उनको हम आपस में सॉल्व कर देंगे। सबसे पहली टर्म है हमारे पास पी स्क्वायर वाली तो ये रही इसकी लाइक टर्म। यहाँ पर है six twenty five upon hundred minus two twenty five upon hundred. Six twenty five में से हम टू ट्वेंटी फाइव माइनस करेंगे तो ये आएगा फोर हंड्रेड तो ये हो जाएगा four hundred upon hundred P square. Next है हमारे पास क्यू स्क्वायर वाली टर्म, ये रही इसकी लाइक टर्म। यहाँ पर है two twenty five upon hundred minus six twenty five upon hundred. Again क्योंकि इसका डिनोमिनेटर सेम है तो हम न्यूमरेटर को सॉल्व कर देंगे। Two twenty five minus six twenty five ये आ जाएगा माइनस फोर हंड्रेड और डिनोमिनेटर में है हंड्रेड और साथ में है क्यू स्क्वायर। नेक्स्ट है हमारे पास पी क्यू वाली टर्म, इसके लिए लाइक टर्म ये रहा। यहाँ पर है हमारे पास plus seven fifty upon hundred P Q और यहाँ पे है minus seven fifty upon hundred P Q. तो इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये तो हमारा ज़ीरो ही हो जाएगा, यानी कि हमारा फाइनल आंसर आ गया ये। अब यहाँ पर ये दो ज़ीरो है और ये भी दो ज़ीरो है, तो ये आपस में कट रहे हैं तो उसको काट देते हैं। सिमिलरली यहाँ पर भी तो ये हो जाएगा four P square minus four Q square के इक्वल। इसको नोट कर लेते हैं।